Hello students, आज हम पढ़ेंगे Fourier series के बारे में तो इस वीडियो में हम Fourier series के 2 pi periodic function के numerical solve करने वाले हैं So I hope you are ready with your pen and paper So without wasting much time, let us start this video तो सबसे पहले ये जो Fourier series है 2 pi periodic function के लिए उसका एक equation आपको याद रखना पड़ेगा एक equation याद करने पर सारे के सारे जो 2 pi periodic function के numerical है वो आसान इसे solve हो जाएंगे तो आप वो कौन सा equation है? वो देख लेते हैं तो जैसे के कोई एक function देखे रखा है आपको suppose करते हैं f of x function एक देखे रखा है और उसकी आपको Fourier series लिखनी है और वो कौन सी 2 pi periodic function की Fourier series लिखनी है तो आप कैसे लिखोगे? तो उसका equation है a0 by 2 plus summation of n is equal to 1 to infinite a n cos n x plus summation of n is equal to 1 to infinite b n sin n x ठीक है? तो ये वाला equation आपको लगाना है जब भी numerical हो Fourier series का और particularly ये हो 2 pi periodic function के लिए तब ये equation आपको लगाना है अब ये equation क्या है? डरने की ज़रूरत नहीं है आसानी से सारे equation समझ में आ जाएंगे जब हम numerical solve करेंगे ठीक है? तो फिलहाल पर ये equation आप याद रख लेना अब ये equation की बात करें तो इसमें ये जो a0 है an है और ये जो bn है इसे हम बोलते हैं Fourier coefficients ठीक है? और ये जो Fourier coefficients है तीन Fourier coefficients उनकी value आपको find करनी है और जो भी इनकी values आएगी वो values आपको ये equation में रख देनी है जिससे करके final answer आपको मिल जाएगा ठीक अब question आएगा कि ये जो तीन Fourier coefficients है इसकी value हम कैसे find करें तो उसके लिए और तीन equation है वो easy equation से आपको याद रखने है कोई भी numerical में a0, an और bn के equation बदलने वाले नहीं तो कौन से equation है? तो a0 की अगर बात करें तो वो हो जाएगा 1 upon pi integration of minus pi to pi f of x dx integration कर दोगे किसका? जो भी function देके रखा है numerical में उसका और limit क्या रखोगे? minus pi to pi रख दोगे अब आप बोलोगे सर हम तो बात कर रहे हैं 2 pi periodic function की यानि period इतना होना चाहिए 2 pi का होना चाहिए तो ये 2 minus pi 2 pi है ये तो कुछ pi का period लग रहा है तो मैं बोलूँगा ये pi का period नहीं है ये 2 pi का interval है कैसे देख लेते हैं? जैसे के ये minus pi और ये pi दोनों के बीच में आ जाएगा 0 0 और minus pi के बीच का interval period कितना pi होगा? minus pi है लेकिन हमें sin से मतलब नहीं हमें तो interval से difference से मतलब है ठीक है? अच्छा और 0 से pi ये कितना interval period हो गया pi तो ये हो गया pi प्लस pi ये ने ये हो गया 2 pi का periodic function तो minus pi to pi लिखा इसका मतलब क्या हो गया? ये हम 2 pi periodic function से इसे solve कर रहे हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पर दूसरी एक बात याद रखनी है जो integration के आगे आप लिख रहे हो 1 upon pi ये जो pi है वो हमेशा जो आपको period देखे रखा है उसका आदा लेना है जैसे कि 2 pi periodic function की बात कर रहे हैं हम तो 2 pi का आदा divided by 2 कितना हो जागा pi तो आदा लेना है ये important बात आपको याद रखनी है periodic function जो होगा उसका आदा लेना है यानि 2 pi periodic function है तो उसका आदा pi लेना है ऐसे ही an और bn में ही आपको 1 upon pi ही लिखना है अच्छा अब a naught की value आपको ये जो equation है पता चल गया अब आगे बढ़ते हैं an के बारे में so an is equal to क्या होगा वो ही 1 upon pi integration of minus pi to pi f of x cos nx dx ठीक है ये equation से आप an की value find कर देना और आखिर में बचा bn bn का क्या करेंगे same 1 upon pi minus pi to pi f of x यहाँ पे cos x की जगा आप लिख लेना sin nx ठीक है cos nx sin nx dx ठीक है अच्छा तो ये 3 equation Fourier coefficient के आपको याद रखने पड़ेंगे इसका जो answer आएगा वो यहाँ पे रखोगे तो final answer आजाएगा अच्छा दूसरी एक important बात कौन सी कि अगर जो numerical में आपको दिया गया function है वो अगर even होता है कौन सा even function होता है ठीक है तब ये जो 3 values आप डून रहे हो उसमें से आपको ये वाली value डूनने की जरूरत नहीं क्यों अगर function even है जो exam में देखे रखा है तो आप सीधे सीधा लिख लेना bn का value कितना जाएगा 0 के बराबरा जाएगा और अगर even function है तो आपको सिर्फ वारसर्फ a0 और an की value ही find करनी है इसका मतलब क्या हुआ ये equation में से ये पूरा term निकल जाएगा सिर्फ a0 find करो an find करो कब अगर even function देखे रखा है तब उसी तरीके से अगर function आपको मालुम चला कि odd है अगर function odd है तब ये an और ये जो a0 है वो 0 हो जाएंगे यानि a0 बराबर an is equal कितने हो जाएंगे 0 तो आपको find कौन सापट करना पड़ेगा सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आपको find करना पड़ेगा bn ठीक है यानि bn का value आपको डूनना है यहाँ पर किसका even हो तो किसका डूनना पड़ेगा a0 an का डूनना है अगर और हुआ तो किसका डूनना है bn का डूनना है ठीक है अब question आएगा sir even function यानि क्या or function यानि क्या हमें कैसे पता चले तो उसका answer simple है even function यानि ऐसे function जिसके अंदर अगर आप negative sign लगाओगे तो function को कुछ फरक पड़ने वाला नहीं है ठीक है और और function यानि ऐसा function जिसमें अगर आप negative sign लगाते हो तो पूरा का पूरा function negative हो जाता है ठीक है जैसे के even function की बात कर ले even function की बात कर ले even function मैंने क्या बुला तो कुछ फरक पड़ेगा नहीं पड़ेगा यानि कॉस्ट थीटा रहेगा यानि कॉस्ट थीटा हो गया even function मैंने साइन लगाने पर कुछ फरक नहीं पड़ा उसी तरीके से अगर और function की बात करे तो मैं बोलूँगा sin थीटा अब sin थीटा में अगर मैं negative sign लगाता हूं sin of minus theta तो क्या हो जाएगा पूरा का पूरा function negative हो जाएगा पहले positive था अब पूरा का पूरा negative हो गया तो उसे हम बोल देंगे और function और अच्छे से समझे तो एक function suppose f of x देखे रखा है जैसे के हम बोल दें के x square को एक function देखे रखा है अब इसे check करना है even है या और है तो minus sign रखेंगे तो क्या करेंगे f of minus x कर लो तो यह minus x square ठीक है यह minus यहाँ पे रखना पड़ेगा तो यह पूरा square तो कितना हो जाएगा minus minus plus x square यानि यह function में कुछ फरक नहीं पड़ा यह जो minus sign लगा फिर भी यही function हमें मिल रहा है यानि कुछ फरक पड़ा नहीं तो यह क्या हो गया even function और function की बात करें suppose f of x is equal to x cube देके रखा है अब यह और function है के नहीं कैसे check करें वापर से minus sign रखो तो यहाँ पर minus sign रखी cube करो minus का cube क्या होगा यह minus ही रहेगा तो minus x cube हो जाएगा यानि यह किसकी value हो जाएगी minus f of x की value हो जाएगी f of x क्या है x cube यह किसके बड़ाबर आगया minus sign रखा तो यह पूरी term है, जो आगे minus आ जाएगा, यह minus आ जाएगा, यहाँ तो उसके बराबर हो गया, यानि function पूराण negative हो गया, तो उसे बोल देंगे, और function, ठीक है, अच्छा, आगे बढ़ते हैं, अब कुछ ऐसे भी function आते हैं, जो even भी नहीं है, और भी नहीं है, तो उस case में, a0, an, और bn, तीन जो वैल्यों, सारी वैल्यों आपको find करने पड़ेगी, जैसे के एक example ले लेते हैं, के कोई function देखे रखा है, f of x, e raise to x, अब यह even है या और है, कैसे check करें, तो इसके लिए x, minus x रखो, negative sign, तो क्या हो जाएगा, e raise to x के जागा, minus, तो यह e raise to minus x हो गया, अब यह जो answer मिला, वो क्या f of x के बराबर है, ठीक है, f of x तो क्या है, e raise to x है, f of x, e raise to minus x है, नहीं, बराबर नहीं है, तो यह जो answer हमारा आया, क्या यह minus f of x के बराबर है, ठीक है, minus f of x कितना होगा, minus e raise to x होगा, minus f of x, minus e raise to x होगा, यह कितना e raise to minus x है, यानि यह इसके भ इसका मतलब कुछ ऐसे function भी होते हैं, जो ना ही even होते हैं, ना ही odd होते हैं, तो उस case में ऐसे function के लिए आपको ये तीन value find करने ज़रूरी है, तो जल्दी से screenshot ले लीजिए, अब numerical solve करेंगे, ये वाला numerical solve करते हैं, जिससे करके आप में थोड़ा बहुत confidence level built up होगा, तो numerical क्या है obtain the fourier expansion of fx is equal to x square, और interval कौन सा देखे रखा है, minus pi, 2pi का ही interval है, यानि 2pi periodic function की ये बात कर रहा है, तो start करते हैं, इसको solve करना, तो कैसे करेंगे सबसे पहले, तो हमें fourier series पता है कि इसकी, minus pi 2pi, 2pi periodic function की तो लिख लेते हैं, वो क्या था, f of x is equal to a0 by 2 plus summation of n is equal to 1 to infinite a n cos nx plus summation of n is equal to 1 to infinite bn sin nx, ठीक है, ये equation हमारा original equation है, अब ये equation के अंदर हमें सारी values रखनी है, to get the final answer, तो कैसे find करें, तो सबसे पहले तो check करेंगे, जो ये function देखे रखा है, वो even है या odd है, ठीक है, अगर even function निकला, तो क्या बुलेंगे bn का value 0, a0 और an find करो, अगर दिया गया function और निकला, तो बोल देंगे a0 और an 0, सिर्फ bn का value find करो, सबसे पहले check कर लेते हैं, तो check कैसे करेंगे, यहाँ पे f of x कितना देखे रखा है, x square के बराबर, कैसे check करते थे, minus sign रखना था हमें, तो minus sign रख दिया, तो ये minus x पूरा का square हो गया, तो ये x square ह यानि ये क्या हो गया, f of x हो गया, यानि minus sign रखने पर function change नहीं हो रहा, इसका मतलब जो function देखे रखा है, वो है हमारा even function, अगर even function है, तो हम बोलते थे, कि bn का value 0 हो जाता था, यानि ये term पूरा कैसा हो जाएगा, 0 हो जाएगा, तो हमें सर्फ और सर्फ किसकी value find करनी है, ह तो उसका equation क्या था, अगर याद हो तो a0 is equal to period का आधा लेते थे, 1 upon pi, integration d गए limit minus pi 2, pi 2 pi period हो गया, f of x dx, आगे बढ़ते हैं, 1 upon pi, integration of minus pi 2 pi, f of x कितना है, x square के बराबर, so x square dx, which is equal to 1 upon pi, अब दूसरी एक important बात, सारे numerical में आपको काम लगने वाली है, कौन सी? कि अगर integration में even function हो, जो की है even function हमने देख लिया, minus sign रखके, अगर integration में even function हो, तो ऐसे even function की हम limit change कर सकते हैं, कैसे? तो यहाँ पे limit क्या है? minus pi 2 pi है, अगर यहाँ पे even function है, जो के है, तो यह limit को हम बदल सकते हैं, to integration of 0 to pi कर सकते हैं, एक और देखते हैं, example, जैसे के हमने लिया, minus pi by 2 to pi by 2, suppose example ले रहें, ठीक है, और यहाँ पे, अगर integration के अंदर even function है, अगर even function है, और नहीं, even function है, तो इसे हम change कर सकते हैं, to integration of 0 to pi by 2, even function है तो, एक last दिख लेते हैं, जैसे के, अगर integration of minus 3 to 3 है, और यहाँ पे even function है, ठीक है, even function है, तो उसे हम change कर सकते है, limit को, to integration of 0 to 3, सायद आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, अच्छा, तो इसका हम क्या करें, even function है, हाँ, even function है, तो इसके limit change कर देते हैं, क्या करेंगे, two times, लिखाया है यहाँ पे, two times, ठीक है, so two times, क्या कर देंगे, 0 to pi, सायद आपको समझ में आ गया होगा, हार एक numerical, अगर even है, तो, x square dx, आगे बढ़ते हैं, यह कितना हो जाएगा, two by pi कर दे, और x square का integration आपको मालू है, x cube by three आता है, ठीक है, और limit zero to pi, which is equals to two by pi, और three भी बहार निकाल दे, क्योंकि वो constant है, तो upper limit minus lower limit करेंगे, तो upper limit में क्या है, pi है, तो pi का cube minus lower limit मे क्या है, zero तो लिखने के जरूरत नहीं, ठीक है, तो यह pi से pi, एक pi cancel होगा, तो क्या आजाएगा, two pi square by three, यह किसका answer आगया हमारा, a not का answer आचुका है, वो answer यहाँ पे रखेंगे, कब an का value fine कर लेते हैं, अच्छा, तो यहाँ तक आपको सायद समझ में आगया होगा, आपका यही आएगा, यह क्यों किया है, easiness के लिए zero to pi, एक limit minus और निकल गई, इसलिए बाकी आपको यही limit रखके, अगर solve करना है, तब भी यह answer आने वाला है, ठीक है, लेकिन ऐसा करोगे, तो अच्छा रहेगा, calculation करने में, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब क्या करें, अ अब find करें an, तो an का equation याद होगा आपको, one upon अधा interval का, minus pi to pi, क्या था, f of x था, cos nx dx था, ठीक है, अच्छा, an is equals to one upon pi, अब fx की value रख दे, minus pi to pi, fx कितना है, x square देखे रखा है, cos nx dx, अब मैं क्या बोल रहा हू, यह minus pi to pi, यही limit रखके आप solve कर दो, answer आ जाएगा, लेकिन थोड़ी बहुत problem आएगी, तो मैं तो क्या करने बाला हूँ, यही rule follow करूँगा, अगर आपको नहीं करना, तो भी कोई problem नहीं है, तो क्या करेंगे, which is equals to one upon pi, अच्छा, यह x square कॉनसा function है, सर अभी देखा, even function है, cos nx कॉनसा function है, यह भी even function है, क्यों, cos minus theta कितना होता था, cos theta होता था, यानि minus sign रखने पर function को कुछ फरक नहीं पड़ता, यानि यह भी even, यह भी even, even into even, even हो गया, यानि यह पूरा even लेके रखा है, अगर even लेके रखा है, तो limit कैसे change करेंगे, तो रखके, और यह 0 to pi, वही concept लगाया मैंने, आपको नहीं लगाना तो ऐसे भी solve कर सकते हो, अच्छा बचा क्या, x square cos nx dx, ठीक, आगे बढ़ते हैं, so which is equals to, यह 2 upon pi कर दे, ठीक है, अच्छा, अब इसका integration बहुत ही important है, हर एक numerical में ऐसे ही integration मिलेंगे आपको, ठीक है, यह एक term हो गई, यह दूसरी term हो ग लेना, हर एक numerical में ऐसा integration आने वाला है, u into v वाला, तो क्या करें, सबसे पहले, जो पहला term है, उसे as it is रख दो, तो as it is रख दिया, पहले term को तो सर, ठीक, फिर जो दूसरा term है, उसका integration करो, दूसरे term का integration करो, cos nx का integration, cos x का integration क्या होता है, sin x, यहाँ पे nx है, तो nx लिखना पड़ेगा, और cos x के साथ extra term क्या है, n है, तो उसे divide में करना पड़ता है, यह भी पता है, हमें, अगर differentiation की बात करें, तो extra जो भी term होती थी, उसे multiply करते थे, integration में, cos x का sin x तो हो जाएगा, लेकिन extra n है, तो divide करना पड़ेगा, याद रखना यह चीज, ठीक, बात में क्या कर तो पहला तो सरा asities रख दिया, बूसरे का integration कर दिया, फिर minus sign always लगा दो, फिर यह जो पहला रखा है, इसका differentiation करो, इसका differentiation क्या हैगा, x square का 2x, n x is to n minus 1, तो यह हो जाएगा, 2x हो गया, ठीक है, समझने आगे, आगे बड़ो, अब यह जो term है, उसका integration करो, तो इसका integration क्या हो ठीक है, तो यह n square आजाएगा, शायद आपको समझ में आ रहा है, अच्छा, बाद में क्या करें साथ, तो बाद में plus कर दो, तो यहाँ पर मैं जगा कर दो थोड़ी, यह ज़रूरत नहीं, तो बाद में plus कर दो, plus करके क्या करोगे, plus करके यह जो term है, उसका वापस सरा differentiation करो इसका differentiation क्या होगा, तो 2 as it is, x का differentiation 1 हो जाएगा, ठीक है, अच्छा, आगे बादे, अब इसका integration करो, integration कैसे करें, negative sign तो रख देते है, cos x का क्या होगा, sin x, nx है, तो यहाँ पर nx रखो, और n तो एक आएगा, यह आएगा, और साथ में square है, यानि n into n square, यानि n cube, ठीक है, अ अब आगे नहीं बढ़ सकते, क्यों, क्योंकि अब इसका differentiation करना पड़ेगा, इसका differentiation 0 हो जाएगा, और इसका integration कुछ हाएगा, पूरा term 0, यानि अब आगे बढ़ना हमें, नहीं है, कब तक हमें आगे बढ़ना है, जब तक differentiation possible हो, जब तक integration possible हो, तब तक, ठीक है, और limit कौन स तो सुनो ध्यान से, हमें unit circle पता है, ठीक है, यह हो गया 0, यह हो गया πाई, अच्छा, अब sin 0 की value, 0 होती है, sin πाई की value भी 0 होती है, ठीक है, तो यहाँ पे 0 और πाई, upper limit और lower limit रखनी है, यहाँ पे हमें, तो upper limit और lower limit, 0 और πाई, अगर sin में रखेंगे, तो value तो 0 मिलेगी, sin 0, 0, sin πाई 0, इसका मतलग, यहाँ पे जो sin के term है, यह पूरे 0 हो जाएंगे, यह रहा sin का term, पूरा 0, तो यह भी multiply, तो 0, यह 2 के साथ multiply, तो 0 यानि बचेगा क्या cost का term, समझ में आए, अब आपस एक बार, upper limit, minus lower limit करना है, यानि x की जगा हमें क्या रखना पड़ेगा, पा और 0 अगर sin के साथ रखोगे, तो sin 0, 0 sin π, 0, तो यह दूरो term चलेगे, बच्चा क्या, बच्चा हमारे पास यह वाला term सिर्फ, यह आगे minus है, यह minus है, तो plus हो जाएगा, plus क्या हो जाएगा, यह 2x हो जाएगा, और यह हो जाएगा, cos nx divided by n square, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 2, 2, अच्छा, यह बाहर निकाल दे, 2, तो यह कितना हो जाएगा, 2, 2, 4, divided by n square भी बाहर निकाल दे, constant है, और यहाँ पे यह pi हो जाएगा, ठीक है, यह limits रखना में बूल गया, 0 to pi, अच्छा, तो अंदर क्या बच किया, अंदर तो सर बच्चा, x बच्चा, और साथ में, cos nx बच्चा, और 0 to pi, अब upper limit minus lower limit कर देते हैं, 4 upon n square pi, कैसे करेंगे, upper limit pi है, तो x की जगा pi लखो, cos nx की जगा pi, minus lower limit x की जगा 0, cos nx की जगा 0, ठीक है, अब इसमें क्या हो जगा 0 multiply with something, तो यह पूरा तम निकल जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे बचेगा क्या, कहां लिखो, किसका value, an का value, an का value बचेगा क्या, 4 divided by n square pi बच्चा, और एक काम करें, यह pi से pi कैंसल कर दे, ठीक है, तो यह pi से pi भी कैंसल हो गया, तो 4 by n square आगया, दूसरी एक चीज, बहुत ही important चीज, हर एक numerical में काम आएगी, cos n pi की value याद रखना, यहाँ पे मैं लिख लेता हूं, cos n pi की value होती है, minus 1 raise to n, यह आपको याद रखना है, cos n pi, cos n pi minus 1 raise to n, तो यहाँ पे लिख लो, minus 1 raise to n, ठीक है, यह तो 0 हो गया, यानि an का value भी हमें मिल चुका है, अब क्या करें, यह a not का value यहाँ पे रखो, an का value, यहाँ पे रखो, answer मिल गया, तो answer लिख ले, तो answer क्या लिखे, f of x, f of x क्या है, x square है, तो यहाँ पे लिखता हूँ, x square is equals to a not by 2, a not कितना है, 2 pi square by 3 divided by 2, a not by 2 हो गया, plus, plus, summation of n is equals to 1 to infinite, an का value यह वो रहा, 4 divided by n square minus 1 raise to n, बचा क्या, cos n x, ठीक है, अब finally क्या लिख सकते है, 2 say 2 cancel हो जाएगा, तो final answer यहाँ लिख लेता हूँ, f of x क्या है, x square है, 2 say 2 cancel, तो यह हो जाएगा, pi square by 3, ठीक है, plus, अब यह 4 जो है constant है, तो उसे हम बाहर निकाल सकते हैं, n बाली term को अंदर रहने देते हैं, तो 4 को बाहर निकाल दिया, summation of n is equals to 1 to infinite, क्या हो गया यह, minus 1 raise to n, divided by नीचे, n square, cos and x, तो यह पूरा हो गया आपका answer, ठीक है, जल्दे से screenshot ले लो, एक दो numerical और देखते हैं, एक और numerical देख लेते हैं, find the fourier series of f of x is equals to x, और interval कौन सा है, minus pi to pi, यानि 2 pi periodic function का यह numerical है, तो वापस से fourier series लिखते हैं, 2 pi periodic function के लिए, वो कौन सी थी अगर आपको plus summation of n is equals to 1 to infinite en, cos and x plus summation of n is equals to 1 to infinite bn sin and x, ठीक है, तो यह equation के अंदर हमें a not an और bn की value दुणनी है, तो सबसे पहरे तो हम यह चेक कर लेते हैं, जो function देके रखा है, f of x is equals to x, वो even है या odd है, ठीक है, तो कैसे चेक करेंगे, minus sign रखेंगे, तो f of x क्या देके रखा है, x देके रखा है, तो minus sign रखो, f of minus x करो, तो यहाँ पर minus x आ जाएगा, तो minus x किसके बराबर होगा, minus f of x के बराबर होगा, यानि minus sign रखने पर पूरा का पूरा function negative हो गया, इसका मतलब जो function देके रखा है, वो odd है और अगर function odd है तो हम क्या बोलेंगे हम ये बोलेंगे कि इसका a not और an दो नो 0 के बराबर होंगे आप find करके भी देख सकते हो 0 ही answer आपका आने वाला है और हमें bn की value find करनी पड़ेगी तो ये equation कैसा reduce हो जाएगा ये 0 आजाएगा ये 0 आजाएगा यानि इतना ही equation रहे का जिसमें हम bn की value find करके रख देंगे ठीक है तो bn की value find करते हैं तो bn का क्या equation था 1 upon आदा पिरियर का minus pi to pi देखे रखा है क्या था f of x sin nx dx ठीक है sin nx अच्छे से लिख लेता हूँ sin nx dx ठीक है आगे बढ़ते हैं is equals to 1 upon pi integration of minus pi to pi f of x क्या है देखे रखा x है और ये sin nx dx ठीक है अच्छा अब आप ये numerical minus pi to pi limit रखके भी solve कर सकते हो ठीक लेकिन यहाँ पे हम वापस से even or वाला concept लगाएंगे कैसे तो ये जो x है वो क्या है or function है minus रखने पर पूरा function negative हो जाता है ठीक है और ये sin nx कहता है ये भी or है कि हो sin of minus theta is equals to minus sin theta यानि ये भी or है ये भी or है दोनो or है तो दोनो or function का multiplication हमेशा even आता है यहाँ पे लिख लेता हूँ अगर or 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 को multiply किया तो answer कितना आजाएगा even आजाएगा ठीक है कैसे even आजाएगा जैसे के यहाँ पे minus sign रखवा minus sign ठीक है तो f of minus x हो गया even or है यहाँ पे minus sign रखो तो ये हो जाएगा minus sign nx minus minus plus हो जाएगा तो x sin nx आजाएगा यानि function तो change हुआ नहीं negative sign रखने पर अगर multiply करते हो इसका मतलब ये दोनों को अगर combine करेंगे तो ये वापस से क्या हो जाएगा even हो जाएगा और अगर even हुआ तो हम limit change करते कैसे 1 upon pi 2 integration of 0 to pi करके x sin nx dx करके ना करोगे तो भी चल जाएगा ठीक है अब आगे बढ़ते हैं 1 upon यहाँ पे 2 upon pi कर देता हूं so 2 upon pi ठीक है अब वापस से u into v मैंने बोला था याद रखने को आपको Bernoulli's integral rule वो कैसे याद रखते थे हम वापस से दिख लेते हैं एक बार अच प्लाइबी थे दूसरे टर्म का integration करो sin x का integration क्या minus cos nx nx है और जो x के साथ extra है divide करते थे ठीक है यहाँ तक मालूम है फिर minus sign रखते थे थे फिर यह जो फॉस टर्म है उसका differentiation करते थे तो x का differentiation कितना होगा 1 हो जाएगा और जो दूसरा term है उसका integration करते थे तो minus sign times it is रख लिय by n आएगा और already n present है तो n square आजाएगा ठीक है प्लस करके इसका differentiation 0 हो जाएगा तो आगे बढ़ने की कोई जरुवत नहीं 0 to pi लिख लेते हैं अच्छा आगे बढ़ते हैं 2 upon pi अब क्या करें वापस दिमाग लगाते हैं upper limit minus lower limit करनी है अब भी हम देख गए क्या sin 0 बराबर 0 sin sin pi बराबर 0 अगर x की जगा pi रखोगे तो ये 0 हो जाएगा पूरा sin x की जगा 0 sin 0 ये पूरा 0 हो जाएगा ठीक है तो ये वाली term निकाल देते हैं क्यों sin 0 0 sin pi 0 तो बचा क्या हमारे पास बचा यही चीज हमारे पास बची तो ये चीज तो 0 के बराबर होगा आप समझ में आ बच क्या गया हमारे पास ये n को भी बहार ले जाता हूं तो ये n भी बहार आ गया ठीक है तो बच गया x into cos and x 0 to pi समझ में आ गया होगा कुछ की या नहीं है आगे बढ़ते हैं तो ये हो जाएगा 2 upon minus 2 upon n pi अब रखते हैं upper limit कितना है pi है into cos and pi minus lower limit x की जगा 0 into cos and 0 वापस से क्या बुल देंगे 0 के साथ ये पूरा निकल गया ठीक है आगे बढ़ो which is equals to ये pi से pi cancel हो जाएगा तो minus 2 upon n हो गया cos and pi का मैंने बोला था आपको कितना होता है minus 1 raise to n so minus 1 raise to n तो ये हमारा answer आ गया bn का ठीक है अब सीधे सीधा ये इसमें रख देते हैं तो कैसे लि ये 0 ये 0 अगर आप calculate करोगे तो भी 0 आएगा summation of n is equals to 1 to infinite bn का value minus 2 upon n minus 1 raise to n और साथ में क्या है sin nx sin nx ठीक है इसको थोड़ा और अच्छे से लिखते हैं so x is equals to minus 2 बाहर रख देते हैं constant है summation of n is equals to 1 to infinite बचा क्या minus 1 raise to n divided by ये n बचा साथ में sin nx तो ये हो गया हमारा answer अब करने को तो बहुत सारे numerical कर सकते हैं लेकिन जब तक आप अपने आपसे numerical practice नहीं करोगे तब तक आपको confidence आने वाला नहीं है तो एक numerical अपने आपसे करना अगर आपसे होता है तो f of x is equals to e raise to x ठीक है ये function देखे रखा है और time period वही है हमारा minus pi less than x less than pi अगर आपको आ रहा है तो comment कर देना तो इस वीडियो में बस इतना ही ज़्यादा से ज़्यादा numerical practice की जिए का 2 pi periodic function की तो till then read hard work hard thank you very much